आज हम बनाएंगे मिल्क पॉप्सिकल ये खाने में बहुत ही टेश्टी होता है और इसे बच्चे बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं और ये बहुत ही असानी से बनके तयार होने वाला रेसिपी है और सिर्फ इसे दूद से ही और चीनी से बनाया जाता है तो आईए इस रेसिपी को बनाते हैं मिल्क पॉप्सिकल बनाने के लिए हमने याँ पर लिया है हाप लिटर दूद दूद को हम सबसे पहले बॉयल करेंगे दूद को मैंने गैस में चड़ा दिया है अब हम उसमें डालेंगे चीनी चीनी हमने याँ पर एक कटोरी से थोड़ा सा कम लिया है आप चीनी अपने हिसाब से डालें आपको चीनी यानि की मीठा जितना पसंद हो उस हिसाब से अब हम इसमें ये पांच इलाइची डालेंगे इलाइची साबूत के जगा में आप इलाइची पाउडर भी डाल सकते हैं अब हम दूद को थोड़ा उबलने देंगे अब ये दूद हलका उबल रहा है तो अब हम गैस का फ्लेम लोग कर देंगे क्योंकि हमें धीमी आज में इसे दस मिनट के लिए बीच बीच में इसी तरह से चलाते हुए उबलने देना है काके दूद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाये हमें बहुत ज्यादा गाढ़ा नहीं करना है सिर्फ 10 मिनट के लिए इसे उबलने देते हैं दूद को अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे और थोड़ी देर हम थंडा होने देंगे दूद अब ठंडा हो चुका है, हम ये इलाइची को निकाल लेंगे दूद से, मैंने यहां पर लिया है, आइस क्रीम मॉल्ड, हम इसमें दूद को डालेंगे, इसी मॉल्ड में, अब हम इस मॉल्ड में दूद को डाल देंगे, हमने तीन मॉल्ड में दूद को डाल दिया है, अब हम बाकी के तीन मॉल्ड में हम दूद को डालेंगे, इससे पहले हम इसमें डाल देंगे, एक चम्मज रोज सिरप, और फिर हम रोज सिरप को अच्छा से मिलाएंगे, रोज सिरप को मैंने दूद में अच्छा से मिला लिया है, अब हम इसे भी मॉल्ड में डाल देंगे, मैंने मॉल्ड में दूद को भर दिया है, अब हम इसका ढखकन लगा देंगे, अब हम इसे जमने के लिए रख देंगे, फ्रीजर में, आइस्क्रीम को मैंने फ्रीजर से निकाल लिया है, ये अच्छा से सेट हो चुका है, जम चुका है, तो हम इसे दस सेकेंड के लिए पानी में डालेंगे, ताकि ये असानी से निकल जाए, अब हम इसे मॉल्ड से निकाल लेते हैं, आइस्क्रीम को मैंने प्लेट में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं, ये बहुत ही टेष्टी और मज़ेधार आइस्क्रीम हमारा बन के तयार हुआ है, अगर आपको हमारी ये मिल्क पॉप्सिकल यानि कि आइस क्रीम की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू